Hello friends, मैं हूं आपका गार्डन फ्रेंड कृष्णा और मेरी चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम Tulsi प्लांट्स के बारे में बताएंगे। Tulsi तो हर एक घर में ही होता है, हर एक इंडियंस के घर में होता है। इसका मेडिसिनल वैल्यू इतना ज़्यादा है, हम इसको पूछते भी हैं, लेकिन कभी किसी जैसे जब विंटर्स ख़त्म हो जाते हैं, विंटर्स के सीज़न में ये हरा भरा नहीं रहते, इसको ये ड्राई हो जाते हैं, लीव्स झड़ने लगते हैं। तो किस तरह से विंटर्स में भी और समर्स में पूरा साल भर तक इसको हरा भरा रख सकते हो, इसी के बारे में हम आज बताएंगे। बहुत इजीली ये केयर किया जा सकता है। इस तरह से ये इसका केयर करने से साल भर तक ये हरा भरा रहेंगे, उसी के बारे में हम आज बताएंगे। तो चलिए वीडियो देख लेते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी तो एक Like ज़रूर कर देना, फैमिली फ्रेंड्स के साथ Share भी कर देना और मेरे चैनल में अगर नए आए हो तो चैनल को आप Subscribe करके बेल बटन को क्लिक कर देना, ताकि जब भी मैं नई वीडियो डालूँगी उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएगा। तो चलिए देखते हैं किस तरह से Tulsi Plant की केयर किया जा सकता है और केयर करने से साल भर तक ये हरा भरा रहेगा।
देखो, जो Tulsi के प्लांट्स हैं लगाने के कुछ ही दिन बाद ही इनमें फ्लावरिंग आना शुरू हो जाते हैं। तो इस फ्लावर से ही धीरे धीरे सीड बनता है। तो सबसे पहले आपको जो काम करना है, इन फ्लावर्स को कट करना है, क्योंकि प्लांट्स जब सीड्स बनाते हैं तब सीड्स बनाने से उसका एनर्जी लॉस होता है और प्लांट्स बूढ़ा होने लगता है और वो धीरे धीरे सूख सकता है, मर सकता है। तो इसीलिए आप सबसे पहले ये काम ज़रूरी करना कि इसको सीड बनने मत देना। जहाँ से आप ये कट करोगे उसी साइड से, दोनों साइड से नए नए ब्रांच निकलेंगे। इस तरह से आपका Tulsi Plant बहुत ज़्यादा bushy होगा और हरा भरा रहेगा। कटिंग करने के दो तीन दिन बाद ही देखेंगे साइड से ब्रांचेस निकलेंगे और उनमें फिर से फ्लावरिंग आना शुरू हो जाएगा। तो इस तरह से बीच बीच पे आप ये फ्लावरिंग होने ना दे, इसको कट करते रहे या सीड्स बनने ना दे। जहाँ से आप ये कट करोगे उससे वहाँ पर आपका जो प्लांट्स है फंगस में अटैक हो सकता है। तो फंगिसाइड इसमें स्प्रे करना बहुत ज़रूरी होता है। फंगस के अटैक से Tulsi Plant को बचाने के लिए मैंने लिया है साफ, ये हाफ चम्मच हाफ लीटर पानी में मैं दे रही हूँ। अच्छे से इसको मिलाकर एक स्प्रे बॉटल में डाल दिया है। पंद्रह दिन बाद बाद आप ये फंगिसाइड प्लांट्स में स्प्रे कर देना ताकि कोई फंगस इसमें अटैक ना हो। और Fertilizer के तौर पे मैं यहाँ पर मस्टर्ड केक का लिक्विड Fertilizer मैंने लिया है। ये पतला एक Fertilizer है और हफ्ते में एक बार इसको प्लांट्स में देना है। और एक Fertilizer मैं इनमें देती हूँ, ये है बनाना पिल्स का लिक्विड Fertilizer. बनाना पिल्स को दो तीन दिन तक पानी में भिगो के रखकर जो Fertilizer बनता है वो Fertilizer भी मैं प्लांट्स में देती हूँ। अल्टरनेट पर मस्टर्ड केक का लिक्विड Fertilizer और ये बनाना पिल्स का Fertilizer. Fertilizer के सिवा भी और एक केयरिंग इनमें करना है, इनमें नीम तेल स्प्रे करना है पंद्रह दिन बाद बाद, क्योंकि इनमें कीड़े मकोड़ों का भी अटैक होता है। तो नीम तेल स्प्रे करने से इनमें कीड़े मकोड़े अटैक नहीं करेंगे। तो ये पंद्रह दिन बाद बाद आप नीम तेल स्प्रे कर देना।
तो इस प्लांट्स को ज़्यादा कुछ फर्टिलाइज़र और देने की ज़रूरत नहीं होता है। मस्टर्ड केक का लिक्विड फर्टिलाइज़र आप हफ्ते में एक बार देते रहना और जो बनाना पील्स का फर्टिलाइज़र है वो भी बीच बीच में देते रहना। और ये दोनों फर्टिलाइज़र देने से ये प्लांट्स हरा भरा रहेंगे। और जो मेन चीज़ है, इनमें सीड्स बनने मत देना, कटिंग करते रहना और बीच बीच में नीम तेल स्प्रे करते रहना। तो इस तरह से तुलसी प्लांट्स की केयर करोगे तो आपका प्लांट्स भी इस तरह से साल भर तक ऐसे हरा भरा रहेगा। तो मेरा आज का वीडियो आपको कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। और मेरे चैनल में अगर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बटन को क्लिक कर देना, ताकि जब भी मैं नई वीडियो दूंगी उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, happy gardening.